सर आप लोग के समक्ष आ गए हैं, एक नई अपडेट लेकर के आप लोगों के समक्ष आए हैं और ये जानकारी आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि प्रतिदिन इससे पहले आपको ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे का हमने अप्रेंटिस अप्रेंटिस की बहाली की पूरी जानकारी दिया था और उसका लास्ट डेट भी बताया था। यदि नहीं देखे हैं उस वीडियो को तो आप जाकर के मेरे अप्रेंटिसशिप के नाम से बना हुआ है मेरा प्लेलिस्ट, आप जाकर के वहाँ पर देख सकते हैं। तो अब ये आपका एक और बहाली लेकर के आया है, साउथ सेंट्रल रेलवे के निकल करके आया है और ये बहुत ही बड़ी बहाली है जो आप लगभग साढ़े तीन हजार के आसपास में ये सीट है और आपका ट्रेड यदि इससे मर्ज कर रहा है, मैच कर रहा है, आपका iti Final हो चुका है, वो state council of vocational training हो तब या national council of vocational training हो तब, तो आप इसमें एलिजिबल है। और आपको पता है कि आईटीआई करने के बाद यदि आप रेलवे से अप्रेंटिस करते हैं तो सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी आपको रेलवे में मिलने वाली है। और आपको यह भी पता है कि आगामी आने वाले सत्र में नहीं, सत्र में आपको बहुत सारी बहालियां दिखेगी जो रेलवे की तरफ से निकलेगी और रेलवे हमको रोजगार देने का सबसे बड़ा जरिया और माध्यम माना जाता है। सो गाइस, हम आपको लेकर के चलते हैं उस लेटर पर और आप देखिए यदि आपका ट्रेड उससे उस तरह का है, जैसे फिटर है, टर्नर है, मशीन, सारे ट्रेड का है, आप देखिए कि कितना सीट है, किस किस डिवीजन में कितना है, तभी जाकर के आप उस फॉर्म को भरिए और जाकर के हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ आपका सिलेक्शन होगा, मार्क्स बेसिस सिलेक्शन होगा, कब से कब क्या है सारा जानकारी हम देने वाले जा रहे हैं। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। यदि वीडियो पसंद आए और इस तरह का अपडेट निरंतर चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि इस तरह का जब भी वीडियो अपडेट करूं उसकी जानकारी फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मिल जाए। गाइस, ये आपका साउथ सेंट्रल रेलवे का आपका मतलब लेटर खुल करके आ गया है और आप देख लीजिए ओपनिंग डेट, जी हाँ ओपनिंग डेट कब है, एक तारीख का, जी हाँ आज का है, एक दस दो हज़ार बाईस का है और लास्ट डेट आपका देख लीजिए इकतीस दस दो हज़ार बाईस का, मतलब इकतीस अक्टूबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं। और चलिए ये मतलब लेटर किस दिन को निकल करके आया, उनतीस नौ दो हज़ार बाईस को रेज किया गया है और हम आपको बारीकी से बता देते हैं कि ये क्या बताना चाह रहा है। देखिए यदि आपका ट्रेड, देखिए आप फ्रेशर श्रेणी में है, मतलब अभी जस्ट आप पास किए हैं और आपके पास किसी प्रकार का एक्सपीरियंस नहीं है, ज़्यादा आप टाइम डिले नहीं किए हैं, तो आप फ्रेशर श्रेणी में आइएगा। और आपका फ्रेशर श्रेणी में आने का मतलब यह है कि आपका ट्रेड फिटर है तो देख लीजिए टोटल सीट चालीस है, वेल्डर है तो तीस है, पेंटर है तो बीस है, कुल सीट मिला करके कितना नब्बे है। हम बहुत सारा पूरा जानकारी देंगे यहाँ पे। फिर देखिए रेलवे हॉस्पिटल में जो बता रहा है तो यहाँ एमएलटी का जो रेडियोग्राफी जो मतलब पैरामेडिकल जो कहले रहता है ना, उनके लिए ये सीट है, ठीक है ना। एक्सरे वाला यहाँ पे एक्स आईटीआई श्रेणी में, मतलब एक्स आईटीआई कहने का मतलब आपका पास पास आउट हुए एक साल दो साल हो गया है तो आप एक श्रेणी में आइएगा आईटीआई कैटेगरी में, तो उस समय आपका क्या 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 होगा। देखिए कारपेंटर है तो तीस है, फिटर है तो आप जब देख लीजिएगा कि ये बी वाला और यहाँ पे देखिए ए वाला, ठीक है ना, तो आप यहाँ बी वाला श्रेणी में यदि आप आईटीआई मतलब उन्नीस इक्कीस सेशन में है तो एक साल हो गया, इक्कीस बाईस सेशन एक, एक साल गैप हो गया, तो आप ई एक्स श्रेणी में आईटीआई कैटेगरी में आइएगा तो यहाँ पे आपका एक, एक श्रेणी इसमें भी आता है, जैसे नौकरी से नि-, ए, मतलब जैसे, ए, मतलब उसका मतलब उम्र खत्म हो जाता है, मतलब वहाँ से, ए, मतलब वो मतलब उनका नौकरी खत्म हो गया तो वो एक श्रेणी में आता है। लेकिन यहाँ पे क्या कह रहा है कि आप फ्रेशर कहने का मतलब है कि एज लाइक आप अभी जस्ट अबाउट टू स्लाइड, मतलब अभी अभी पास किए हैं आप, ठीक है ना, तो आप फ्रेशर में आइएगा और बाकी जो है वो आपका एक्स कैटेगरी में आएगा, ठीक है ना। तो कारपेंटर का तीस है, फीटर का एक सौ बीस है, एम एम बी का तीस है, पेंटर का चालीस है, अच्छा उसके बाद मशीनिस्ट का तीस है, वेल्डर का नब्बे है, टोटल मिलाकर के तीन सौ साठ सीट है, ठीक है ना। और इलेक्ट्रीशियन का देखिए, इलेक्ट्रिकल वर्कशॉप में भी आपका आया है इसका बहाली, तो देखिए इलेक्ट्रीशियन है तो पचहत्तर सीट है, बहुत बड़ी बहाली है ये। और इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है तो दस है, ठीक है ना, आरएसी है तो पंद्रह है, वायरमैन है तो बीस है, मतलब कुल मिलाकर के एक सौ तीस सीट ये हो गया, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए लोको वर्कशॉप, ये भी एक वर्कशॉप एक अलग मतलब डिवीजन जिस तरह से होता है ना उस तरह से इसका South Central Railway में दिया है, लोको वर्कशॉप का दिया हुआ है। फीटर का एक सौ बयालीस है, मतलब फीटर का गजब का दे रहा है फीटर का जी। पेंटर का एक सौ अठारह है, वेल्डर का भी अड़तालीस है, वेल्डर भी किसी से कम नहीं जा रहा है। अब की बार हमको यह भी लग रहा है कि जो वेल्डर अभी आईटीआई के मतलब एएलपी के लिए नहीं एलिजिबल होता था, लेकिन अब लग रहा है कि वो होगा, ठीक है ना। इंजीनियरिंग वर्कशॉप में देखिए क्या कह रहा है कि फीटर के लिए पच्चीस है, मशीनिस्ट के लिए बारह है, टर्नर के लिए पंद्रह है, वेल्डर के लिए पंद्रह है और टोटल देखा जाए तो सड़सठ है। ये क्या है, इंजीनियरिंग वर्कशॉप के लिए है। लोको वर्कशॉप, लोकोमोटिव वर्कशॉप हो गया कि इंजन से रिलेटेड मेंटेनेंस जो होता है वो, ठीक है ना। चेन्नई डिवीजन में कह रहा है, जी हाँ, चेन्नई साउथ, South Central Railway है तो चेन्नई इसी में आ जाता है। तो चेन्नई डिवीजन में देख लिए एडवांस जो वेल्डर होगा पाँच होगा, पाँच सीट है, इलेक्ट्रीशियन है तेईस सीट है, फीटर है पच्चीस सीट है, वेल्डर बहुत कम सीट है लेकिन अंठावन सीट है पूरा। आप किसी एक जोन में भर सकते हैं, याद रखिएगा इस चीज को। तो चुन करके बढ़िया से भरना है। और कल का जो डेट है मतलब दो तारीख के डेट में हम साढ़े ग्यारह बजे लाइव आएंगे ईस्ट सेंट्रल रेलवे में। आप किस डिवीजन में फॉर्म भरिए, आपका कितना कैटेगरी मतलब आपका मार्क्स कितना है, आप किस जोन में भरिएगा कि आप सेफ रहिएगा, इस पे हम चर्चा कल करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए चेन्नई डिवीजन में और इलेक्ट्रीशियन है टोटल मतलब सैंतालीस सीट है। और यहाँ पे चेन्नई डिवीजन का फिर टोटल कह रहा है, मतलब पूरा चेन्नई डिवीजन का यहाँ पे दिया है। रेलवे हॉस्पिटल का भी ये आपका आ गया वो वाला ए, मतलब ए, ए, मेडिकल के मेडिकल रिलेटेड, ठीक है ना। तो ये सारा चीज़ देख लीजिए कि फ्रेशर के लिए टोटल देखा जाता है एक सौ दस यहाँ पे दे रहा है और एक्स I T I के लिए देखिए बारह सौ तैंतीस दे रहा है, टोटल मिलाकर तेरह सौ तैंतालीस सीट यहाँ पे अपडेट कर रहा है। और कैटेगरी वाइज में देख लीजिएगा पूरा अपडेट क्या है, आप जल जरूर फॉर्म भरिएगा तो कैटेगरी वाइज ही भरिएगा यहाँ पे, ठीक है ना। और यहाँ पे देखिए इसका पूरा अपडेट हम आपको कर देते हैं कि ये आपको कब तक, मतलब देखिए फ्रेशर ए, यहाँ पे देखिए फ्रेशर जो होंगे मिनिमम कम से कम पंद्रह साल होना चाहिए और मैक्सिमम बाईस से चौबीस मतलब चौबीस साल होना चाहिए। किसके लिए? फ्रेशर के लिए, मतलब बाईस साल होना चाहिए कंप्लीट फ्रेशर के लिए। और मैक्सिमम आपका मतलब जो एक्स I T I जो है वो आपका कितना मतलब होना चाहिए, चौबीस साल होना चाहिए, ठीक है ना। यहाँ पे लिख रहा है कि पंद्रह year of age and should not have completed twenty two year, मतलब, ए, मतलब बाईस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये आपका कह रहा है ए, मतलब फ्रेशर के लिए। और चौबीस साल होना चाहिए कितना, और twenty four year for the fresher and oblique यहाँ दे दिया ex I T I M L T रिस्पेक्टिवली, मतलब 24 साल या ऑब्लिक दे दिया तो एक्स वाला यहाँ पे आ गया। और यहाँ पे देखिए upper age relaxation 3 year OBC के लिए 5 साल, ये तो जन्मसिद्ध अधिकार है ये सब सारा चीज़, ठीक है ना। 10 साल पीडब्ल्यूडी के लिए, पीडब्ल्यूबीडी के लिए है, ठीक है ना, ये आप समझ लीजिएगा। अच्छा, फॉर्म भरने का लास्ट डेट है 31 तक, आप तो सब समझ रहे हैं, ठीक है ना। तो एक और हम आपको दिखा दें जानकारी, ये लीजिए, ये भी आपका आ गया एक, और इसमें भी देखिए, इस भी इस डिवीजन में भी आ गया यहाँ पे, और सारा डेट डेट शीट्स वही है, आप इसमें भी आप भर सकते हैं। देखिए यहाँ पे कह रहा है, यहाँ पे देख लीजिए फीटर का यहाँ पे भी दिया है, टोटल देख लीजिएगा आप, हम इसका पीडीएफ डाल देंगे, मेरे ग्रुप में आप जुड़ जाइएगा, ठीक है। हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम अपने टेलीग्राम का लिंक दे देंगे, आप उसमें जुड़ जाइएगा, सारा पीडीएफ हम वहाँ पे अपडेट करते रहते हैं सारा का, ठीक है ना। तो टोटल इक्यावन सीट है आईटीआई कैंडिडेट के लिए। देखिए यहाँ पे देख लीजिए, ये भी एक डिवीजन है, ठीक है ना। ये फीटर, इसमें बाईस को सीट है, और ये भी आपका एक डिवीजन है, इसमें आपका टोटल कितना है, सात, आपका टोटल चालीस सीट है, ठीक है ना। और यहाँ पे टोटल देख लीजिए 145 सीट दे रहा है इसमें, ठीक है ना। तो इस तरह का पूरा है, अपडेट किया हुआ है, इसमें आप देख लीजिएगा टोटल, ठीक है ना। तो ये South Central Railway का है और इसका चर्चा हम परसों करेंगे कि किस जोन में आप किस डिवीजन में भरे फॉर्म, ठीक है ना। सारा क्राइटेरिया वही रहेगा, रूल रेगुलेशन। ये भी देखिए, ये भी आपका मतलब बहुत ज़्यादा सीट आया जी, लगभग साढ़े तीन हज़ार के आसपास में सीट आया है। देखिए फीटर के लिए यहाँ दस दे रहा है, अच्छा टोटल देखिए देखिए बीस को दे दे रहा है यहाँ पे, फिर यहाँ पे टोटल देखिए कितना दे रहा है ए, आपका यहाँ पे बीस है, ये ये देख लीजिए ना, टोटल उनसठ सीट दे दे रहा है, ठीक है ना। सारा ट्रेड है जी, टोटल ट्रेड जो आप नहीं सोच रहे सारा ट्रेड है इसमें, ठीक है ना। और यहाँ पे टोटल देख लीजिए, टोटल सीट का यदि बात करें तो सात सौ यहाँ पे है, ठीक ना, एक सौ उन्नीस यहाँ पे है, पूरा का पूरा मतलब साढ़े तीन हज़ार के आसपास में सीट दिया हुआ है। और यहाँ पे देख लीजिए पूरा ट्रेड आपका, या फीटर है, कारपेंटर है, इलेक्ट्रीशियन है, पेंटर है, टर्नर है, मशीनिस्ट है, वायरमैन है, वेल्डर है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, सिविल ड्राफ्टमैन है, ड्राफ्टमैन सिविल है, इंस्ट्रूमेंट है, मैकेनिक, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, इलेक्ट्रॉनिक है, रेफ्रिजरेशन एंड आर मतलब आर एस सी जो है, मैकेनिक है, कोपा है, informational information and communication technology जो सिस्टम होता है, ठीक है ना, ये है, ब्लैक स्मिथ है, ब्रिक्स है, ब्रिक्स लेयर है। उसके बाद आपका देखिए पूरा लगभग लगभग सारा दिया है जी, टोटल का दिया है, कोई नहीं छूटेगा इसमें। और कम से कम मिनिमम 50% मार्क्स होना चाहिए। और इसका सिलेक्शन कितना है, मेरिट बेस्ड होगा, आपके आईटीआई के रिजल्ट के अकॉर्डिंग, मतलब जितना होगा परसेंटेज उस पर आपको मतलब एग्रीगेट निकालेगा परसेंटेज। तो यदि आप दिलचस्प ले रहे हैं, आप मतलब इच्छुक हैं तो जरूर भरिए, पहले Estern Central Railway को भरिए, फिर उसको भी Southern Central Railway को भरिए, ठीक है ना, ताकि आपके पास ऑप्शन, कोई बच्चा एक जगह पे नौकरी करेगा, एक ही जगह अप्रेंटिस करेगा, यदि आपका मार्क्स कम है तो हो सकता है कि आपके मतलब South Central Railway में आपका हो जाए, इसलिए किसी को छोड़िएगा मत, सबको भरिएगा। ओके गाइस, यदि वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। Bye bye.